हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं exercise 6.1 का क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं क्या है। In the given figure angle PQR is equal to angle PRQ, then prove that angle PQS is equal to PRT। ठीक है, तो सबसे पहले जो चीज हमें गिवन है वो राइट डाउन करेंगे, then जो हमने प्रूव करना है वो राइट डाउन करेंगे। तो सबसे पहले लिखेंगे हम गिवन क्या है। गिवन है हमारे पास angle PQR is equal to angle PRQ के। तो देखते हैं PQR, PQR और PRQ, तो ये एंगल और ये एंगल इक्वल गिवन है, तो इनको यहाँ पे वन वन कट से हम मार्क कर लेंगे। उसके बाद क्या करना है, टू प्रूव, हमने प्रूव क्या करना है, angle PQS equal to angle PRT के। तो PQS ये angle PRT, PRT इस एंगल के इक्वल प्रूव करना है। तो चलिए देखते हैं कैसे हम इसको प्रूव करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं हम इस लाइन की। हमारे पास जो लाइन है ये कंप्लीट लाइन, इसके ऊपर ये एंगल बना हुआ है और ये ये एंगल बना हुआ है। इन दोनों एंगल का सम कितना होगा, ये कंप्लीट एंगल का सम 180 डिग्री होगा लीनियर पेयर से। तो इन्हीं का यूज करते हुए हम इनको क्या करेंगे, प्रूव करेंगे। तो PQS, तो यहां पे क्या लिखेंगे, angle PQS plus PQR, angle PQR is equal to किसके, 180 डिग्री के। Similarly PRQ, angle PRQ plus में PRT, angle PRT, ये भी क्या होगा 180 डिग्री, क्योंकि ये कंप्लीट एंगल भी क्या होगा 180 डिग्री। और साथ में रीजन लिख देंगे यहाँ पे लीनियर पेयर एंगल। रीजन जरूर लिखना है साथ में, जिससे कि सामने वाले को पता चल जाए कि आप क्या कर रहे हैं, क्यों यूज किया है। अब देखो ये दोनों तो इक्वल हो गए हमारे, हमारे पास देखो राइट हैंड साइड दोनों की क्या है, इक्वल है, तो लेफ्ट हैंड साइड भी इक्वल होंगी, बिल्कुल पता है आपको। देखो A इक्वल टू बी है, A इक्वल टू सी है, दोनों की एक साइड इक्वल है तो दूसरी side B equal to C भी तो होता है, ऐसे ही तो करते हैं। तो ये दोनों क्या हो जाएंगे इक्वल। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, angle PQS plus में angle PQR is equal to किसके, एंगल PRQ plus में एंगल PRT के। इसको मान लिया इक्वेशन नंबर फर्स्ट, इसको मान लिया इक्वेशन नंबर सेकंड। तो यहां पे बेशक से लिख देना फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड, ये चीज हमने लिख दी, यहां तक तो कोई डाउट नहीं होगा आपको। अब देखो गिवन के अंदर क्या है, यहां पे साइड में लिखेंगे एंगल PQR जो हमारा गिवन है किसके इक्वल, PRQ के गिवन है।
इसी का हम यूज करेंगे यहाँ पे। पी क्यू आर की जगह क्या मैं पी आर क्यू रख सकता हूं? बिल्कुल रख सकता हूं। तो पी क्यू आर की जगह क्या लिख दूंगा, पी आर क्यू। तो angle P Q S plus में angle P R Q is equal to angle P R Q plus में एंगल पी आर टी। ये तो कोई डाउट नहीं होगा, पी क्यू आर की जगह पी आर क्यू हमने यहाँ पे पुट कर दिया। अब देखो ये और ये दोनों क्या है, सेम है, तो कैंसिल आउट हो जाएंगे, या फिर इसको इस साइड ले जाओ, सब्ट्रैक्ट कर दो, कैसे भी कर दो, दोनों साइड अगर इक्वल वैल्यू ऐड हो रखी हो या सब्ट्रैक्ट हो रखी हो तो वो कैंसिल हो जाती हैं। तो यहां से क्या बचा हमारे पास, angle P Q S is equal to किसके बच गया, एंगल पी आर टी के। तो अब अपने प्रूफ की तरफ चलते हैं, क्या हमने प्रूव करना था, P Q S is equal to P R T prove करना था, तो यही तो प्रूव कर दिया हमने, P Q S is equal to P R T के। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, हैंस प्रूव्ड। बिल्कुल इजी क्वेश्चन था, आपको समझ में आ गया होगा अगर आपको लीनियर पेयर के बारे में पता है तो। अगर इंट्रोडक्शन वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो एक बार इंट्रोडक्शन देखिए, देन क्वेश्चंस करेंगे तो आप बिल-, बिल्कुल ईजिली इन क्वेश्चंस को कर पाएंगे। आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आया है। कमेंट करके बताइए मुझे चैनल के बारे में कैसा लगता है, कैसे आपको क्वेश्चन समझ में आते हैं या नहीं आते हैं, कोई डाउट आता है तो कमेंट करके बताइए। अदरवाइज क्लास 6 से लेकर 12 तक के बच्चों को वीडियोज जरूर शेयर कीजिए, चैनल शेयर कीजिए, क्योंकि क्लास 6 से लेकर 12 तक की वीडियोज यहाँ अवेलेबल हैं। नेक्स्ट बात करेंगे अपने क्वेश्चन नंबर 4 की। क्वेश्चन नंबर 4 की स्टेटमेंट देखते हैं क्या है। In the given figure if x plus y is equal to W plus z then prove that angle A O B is a line. तो हमने क्या प्रूव करना है कि ए ओ बी एक लाइन है। कैसे प्रूव कर सकते हैं हम किसी को लाइन? जब उसके एक साइड एंगल्स का सम, लीनियर पेयर एंगल का सम क्या हो 180 डिग्री, तब हम उसको लाइन प्रूव कर सकते हैं। तो हमने यही करना है। क्या करेंगे, या तो x plus y equal to हम क्या कर देंगे 180 डिग्री, या फिर w प्लस z हम 180 डिग्री प्रूव कर दें। तो हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे लीनियर पेयर प्रूव हो जाएगा और ए बी एक लाइन प्रूव हो जाएगी। तो सबसे पहले बात करते हैं हमें गिवन क्या है। गिवन है हमें x plus y is equal to w plus z. To prove क्या करना है हमने, to prove A O B is a line. A O B को हमने एक लाइन प्रूव करना है। तो चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। तो एंगल ए ओ बी को हमने लाइन प्रूव करना है, तो यहां पे सबसे पहले बात करेंगे एक्स वाई का सम क्या है हमारा, एक्स और वाई। एज्यूम कर लेते हैं कि ए बी क्या है, एक लाइन है। Let A B is line. तो यहां पे क्या हो जाएगा, angle x plus angle Y किसके इक्वल हो जाएगा हमारा 180 degree by linear pair.
सिमिलरली क्या हो जाएगा, Z plus W क्या हो जाएगा हमारा, Z plus W भी 180 डिग्री हो जाएगा। तो similarly Z plus W is equal to किसके, 180 डिग्री के। ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ये इक्वेशन नंबर सेकंड। तो ये भी बाय लीनियर पेयर हो जाएगा। अब देखो दोनों की राइट साइड इक्वल है, तो राइट साइड इक्वल है तो लेफ्ट हैंड साइड भी क्या हो जाएंगी हमारी, इक्वल। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, angle from first and second, from first and second angle X plus angle Y is equal to क्या हो जाएगा, angle Z plus angle W। दोनों इक्वल प्रूव हो गए। तो इसका मतलब जो हमने एज्यूम किया था कि ये भी एक लाइन है, तो वो एक यहाँ पे क्या हो गई हमारी, एक प्रूव होगी, क्योंकि दोनों क्या आ गए, दोनों लीनियर पेयर्स में प्रूव हो जाते हैं, इक्वल हो जाते हैं और दोनों का सम 180 डिग्री है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, A O B is a line, यहाँ पे हैंस प्रूव्ड। I hope समझ में आ गई है आपको। ए ओ बी को हम लाइन लेके चले थे तो लीनियर पेयर मान लिया हमने, x plus y is equal to 180 degree, w plus z 180 degree, right hand side equal है तो लेफ्ट भी इक्वल होगी। और ये चीज ऑलरेडी हमें गिवन थी इक्वल है, तो हमने ये इक्वल प्रूव भी कर दी। कब इक्वल प्रूव हुई, जब x और y का सम हमारा 180 डिग्री था। अब x और y का सम 180 डिग्री है तो इससे क्या प्रूव हो गया हमारा कि ए बी एक लाइन फॉर्म करती है। I hope आपको क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो चुका है। कोई डाउट अगर किसी प्रकार का लगे तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं चैनल के बारे में आपको कैसा लगता है। Thank you students for watching this video. Thanks.